अब आप टीचर हैं तो क्लास के साथ एटेंडेंस, टाइम टेबल, टेस्क वगरा पे टाइम तो दे रही होगा ना, ज़रूरी नहीं है, क्योंकि टीच्मिन बनाता है आपकी क्लास को असनी डिजिटल और आउटोमेट कर देता है यह सारे काम, इसली तो कहते हैं कि टीच्मि के, साइंस के एक बहुत ही ज़या इनपोरेंट्टेंट जिसका नाम है Compulsion and Flame, यह जो हमारा चिप्टर Combustion and Flame है यह चप्टर बहुत ही ज़या इनपोरेंट है और साथी साथ बहुत ही ज़धा interesting है इस chapter में आपको बहुत ही नए नए चीज सीखने को मिलेंगे और साथी साथ इस chapter से बहुत सारे questions भी बन जाते हैं और question जो है वो हमारे entrance exam में इस chapter से आते भी हैं इसलिए यह जो हमारे chapter है वो बहुत ही ज़धा important है तो चलिए हमारा chapter है combustion and flame इस chapter को हम start करते हैं तो start करने से पहले मैं आपसे एक बार request करूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे channel burn edge question को subscribe नहीं किया है तो यहां पे आपको subscribe का button दिख़ा होगा इस channel को subscribe कर लिजे और साथ में आप इस bell icon को भी दबा दीजे तो चलिए हम अपने chapter को finally start करते हैं तो हमारा chapter का नाम है combustion and flame तो सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि यह जो combustion word है इसका मतलब क्या होता है तो यहां पे आपको combustion का definition दिख रहा होगा और इसी definition से क्या करने बाला हूँ तो मैं यह सारा चीज आपको समझाने वाला हूँ अब यह combustion क्या होता है और chemical process in which a substance react with oxygen to give heat and light तो देखे यह जो होता है यह एक chemical process होता है जिसमें कोई भी substance oxygen के साथ react करने के बाद वह हमें क्या देता है वह हमें heat देता है और light देता है यहाँ पर oxygen से react करने का मतलब क्या हुआ उसको हम जलाते है तो वह हमें क्या देता है वह हमें heat और light देता है जैसे में यहाँ पर आप example देखे आप अगर हम कोईला को जलाते हैं अगर हम कोईला को जलाते हैं oxygen से react करवाते हैं जलाना और oxygen के साथ react करवाना दोनों सेम है आपको confusion नहीं होना है कि oxygen के साथ कैसे react करवाएंगे oxygen के साथ react करवाने का मतलब हुआ है एहां पर जलाने का काम तो अगर अगर हम को औक oxygen के साथ react करवाते हैं तो हमें मैं क्या देता है? Hit or light देता है यहां पर आप इमेज से भी समझ सकते हैं अब यहां पर आपको दिख रहा होगा आपको जो है उड दिख रहा होगा तो उड को हम क्या करते हैं उड को अगर हम ऑक्सिजन के साथ रियक्ट करवा रहे हैं तो यह हमें क्या देता है यह हमें लाइट देता है जब किसी भी चीज को जलाते हैं तो रॉषनी उत्पन होती है और साथ ही साथ उसमा यानि कि हीट जो है और रिलीज होता है तो इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते है कंबसें और सिंपल भासा में अगर हम बोले तो कंबसें का मतलब होता है किसी भी चीज को जलाना अब देखिए कोई भी चीज होता कॉल भी जलता है जैसे में आप हैप कौक कहा कर सकते हैं यह सारे चीज़े जलते हैंchatu बहुत सारे ऐसे अब्जेक्ट होते हैं जो नहीं जलते हैं जिसको हम बोलते हैं जो नहीं जलते हैं जिसको हम बोलते हैं जो नहीं जलते हैं जो नहीं जलते हैं तो देखें कभी भी जो हैं आप वह स्टोन पत्थर को नहीं जला सकते हैं आप ब्रिक को भी नहीं जला सकते हैं साइल को नहीं जला सकते, शैंड वाटर और नील्स को यह सारे चीज्जे आप कहा कर सकते में नहीं जला सकते तो मैं आपको बताया कि reaction क्या होता है और combustion से आयाców हमरा से फैक्टर निसेसरी है, Condition necessary for combustion, अगर हमें किसी चीज को जालाना है तो हमें कौन कौन सा Condition चाहिए ओ दिख लेखे, अगर हमें किसी भी चीज को जालाना है, तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, सबसे पहले हमें कोई भी जलाने वाली वस्तु चाहिए, मतलब सब्सक्राइब जलाने का जो प्रोसेस होता है उसमें oxygen इंफॉल्व होता है तो oxygen चाहिए और साथ ही साथ heating the combustible sub-dance to igneous temperature तो देखें मैं आपको बहुत ही ज़्यादा simple तरीका से बता देता है अगर मार लिजये अगर हमें किसी चीज को जलाना है किसी भी चीज को जलाना है तो सबसे पहले हमें जलाने वाली वस्तु चाहिए और फिर हमें oxygen का नीड परेगा और साथ ही साथ igneous temperature चाहिए अब igneous temperature क्या होता है तो देखें अगर किसी भी चीज को जलाने के लिए अगर हमें पेपर जलाना है तो पेपर जलाते हम कैसे हैं हम उसको मैचिस टेक यानि कि माचिस की हेल्प से जलाते हैं तो माचिस जो उसको हीट परवाइड करता है उसको हम igneous temperature बोलते हैं अब igneous temperature आपको यहां पर समझ में आ जागा है क्या है एस्वार देखिया क्या है अमरा igneous temperature आपके इसको हम बोलते है अगनिंएस टेम्परेचर जो होता है और बहुत ही जादा हो रहा होता है और किसी भी चीज का जो तीमप्रेचर होता है वह बहुत ही जगाता है हम देकि सुम आप अपतर लोवर इगिनियस तë 보세요 मतलब कि यह ऐसे सब्टान्स है जो थोड़े से लोग त्षाल में आग लेते हैं जैसे met вещи neighbours आप इसको थोड़ा सा चिंगारी दीजिएगा यह आग पकर लेगा केरोशीन वाइल थोड़ा सा इसको चाहिए कोई भी चीज अलकोहल चीज यह सारे चीज है इनको थोड़ा सा टेंपरेचर देना पड़ेगा अब उहीं पर देखें कुझ ऐसे उबजेक्ड होते हैं जिसके पास थोड़ा सा टाइम लेगा पेपर चलते हैं ह। अगरे चलते हैं तो मैं को परधा दे के कंबस्यन क्या होता है। फिर combustible substance क्या होता है और कौन से condition होते हैं combustion take place करने के लिए तो अब हम जान लेते है type of combustion combustion जो होते हैं वो हमारे कितने type के होते है और यह जो चीज है बहुत ही जदा important है और बहुत ही जदा interesting आपको थोड़ा सा इसमें क्या करना पड़ेगा आपके पिशेच रखना पड़ेगा अब सबसे पहला जो हमारा type होता है देखें combustion का जो type होता है वो हमारा तीन type का होता है तो पहला होता है अबरा rapid combustion तो रैप डिट का मतलब आपको मालूम है कि इसका मतलब होता है जल्दी क्या होता है बहुत ही जादा जल्दी Fast तो फास्ट कंबर्सन मतलब कि आप समझ सकते हैं कि जल्दी आग लग जाएगा तो देखें यहां पर आपको क्या देख रहा होगा कि अ गेशल्य सेथे लार्ज अमांट अफीट रडंट अफीट मिलेगा और साथी सथथ आपको लार्ज अमांट फ़ाइट मिलेगा जैसे आप अगर LPG GAS जलाते हैं तो LPG GAS जो होता है तुरंत आग पकर लेता और बहुत ही ज़्यदा Heat and light भी देता है वहें पर करशीन वाइल को अगर आप जलाते हैं तो वह क्या करेगा तुरंत ही ज़्यादा एक fire को catch कर लेता है और साथी साथ heat and light बहुत ही जादा प्रवाइड कहता है अब देखे spontaneous combustion spontaneous का मतलब मैं आपको बता दू कि Hindi मतलब क्या होता है spontaneous का मतलब ऐसा चीज जो अपने आप हो जाए ऐसा चीज अपने आप हो जाए अब मैं आपको बताया था कि किसी भी चीज को जलाने के लिए combustion take place करने के लिए external heat का जरूरत होता है लेकिन कुछ ऐसे substance है जिनको कोई भी external heat का जरूरत नहीं होता है कोई भी उनको igneous temperature का जरूरत नहीं होता है उसे होते हैं खुद अपने आप आग पकर लेते हैं जैसे में देखें मैं आपको बता दू दा बर्निंग आफ white phosphorus तो white phosphorus जो है वह एक chemical होता है यह एक substance होता है जो जिसको आप room temperature में अगर आप रख देते रूम temperature में आप इसको अगर रख दीजेगा यह जो है खुद बहुत खुद क्या करेगा यह जो है खुद बहुत खुद आग पकर लेगा और यह जो चीज है यह बहुत ही जदा important है आपको याद रखना है phosphorus और sodium दोनों चीज होता है Na sodium को हम बोलते हैं and phosphorus तो चलिए यह जो सारा चीज है वह आपको समझ में आजाना चाहिए phosphorus होता है और हमारा sodium होता है अब क्या करते है अब हम जान लेते explosive combustion अब explosive का मतलब आपने सुना होगा कि आपने न्यूज में अकसर देखा होगा कि जब बं कहीं पे फूटता है तो हम उसको बोलते है explosive combustion तो देखे explosive combustion क्या होता है a very fast combustion reaction in which large amount of heat light and sound are produced यह एक ऐसा combustion होता है इसमें heat light के अलाबा एक नया चीज फॉर्म होता है जिसको हम बोलते है sound sound भी जो है वह इसमें क्या होता है इसमें release होता है अब यह जो सारा चीज है वह मैं आपको बता देता हूँ तो यहां पर देखे जो भी हम पटाखा जलाते हैं crackers वह हमारा explosive combustion का example है अब यहां पर देखे rapid combustion rripid combustion में क्या होता है बहुत ही जल्राज्वर्ट अमांट हम बोलते हैं sound sound भी हीट एन लाइट के अलावा इसमें हमें sound भी देखने को मिलता है तो इसका example आपको याद रखना है और साथी साथ explosive combustion आपको याद रखने हैं अब हम क्या करते हैं अब हम जाने ते fuel तो fuel आपने सुना होगा और आगर आपने नहीं सुना है अब यहां पर देखें फ्यूल हमारा क्या होता है तो fuel और material बीच बोन तू परड्यूस हीट यह एक ऐसा material है जो जलता है तो हमें क्या देता है हीट देता है तो इसी को हम बोलते हैं प्रड्यूस है ध्यूस को अगरव ज्ला उसे कीवी ज्यकों सब्सक्राइब और ऋभी हिट प्रड्यूस कर रहा है तो उसको हम बोलेंगे ठीसे कवेला हम जिज्लाते हैं तो कोयला हम sudah क merciful console बीनर्षी यह जीसे में कि क deven चैम्पल देख रहा होगा, वूड हो गया हमारा fuel, coal fuel, LPG gas, kerosene oil, petrol, natural gas, biogas यह सारे चीज हैं, और fuel है, मतलब इनको अगर हम जलाएंगे, तो यह हमें क्या परफाइट करेगा, तो आप हमें, heat प्रफाइट करेगा अब देखें oil भी जो होते हैं वो हमारे त्री टाइप के होते है एक solid fuel होते हैं दूसरा liquid fuel होते है त्वैसरा वो हमरे gases fuel अब आपको मालूँ है कि solid fuel के solid state में होगा जैसे मैं wood होगया of coal होगया coke होगया यह हो से हमेही इस गनीजंव सब्सक्राइज बने पां जाता है ऑडिक डिवों ऊर्व यह तो तो है वो आपको समझ में आगए बात तो अब हम जाने लेते हैं से ही लिए लेटिवव में है अब यह कलरोफिक वैलिउ औफ फ्यूल क्या होता है तो देखें मैं यहां पर आपको बता देता हूं different fuel produced different amount of heat तो कोई भी चीज है उसको हम जलाते हैं तो बहुत सेम amount of heat producing नहीं करेबा जैसे में अगर आप LPG gas जलाते हैं और एक तरफ आप उड जलाते हैं तो आप देखेगा कि LPG gas पे जो हमारा खाना है वो जल्दी बन जाएगा और उधिपर उड्ट याणि कि लकडी पे जो खाना है वो हमारा थोड़ा से जल्दी नहीं बनेगा तो यहाँ पे आप देखेगा कि LPG gas जो है वो ज्यादा heat produce करती है और उट जो है वो कौम heat produce करती है तो इसी process को इसी परकिडिया को measure करने के लिए हम उसका क्या निकालते है हम उसका calorific value उस fuel का निकालते है अब यह क्या होता है the amount of heat produced by complete burning of 1 kg of fuel is called its calorific value अब यहाँ पे यह जो सारा चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ माल लिजे अगर हम क्या किये हम जो है ओ एक केजी कोई भी चीजी है और इस एक केजी को हमें क्या किये है हम इसको जलाती है और यह जो एक केजी जितना heat produce करता है यह उसका क्या होगा क्लेरिफिक बैल्यू होगा अब यहाँ पें देखिए क्फेसिन कीलो जूल पर किलो ग्राम केज एक कीजर चीजे अगर हम जलाते हैं वह हमें जितना हीट पर्डूस करता है वह जितना कीलो जूल हीट पर्डूस कर रहा है तो उसको हम बोलते है कलिवरिफिक वैलो अब यह सारा चीज है वह आपको एहां पर समझ में आ जाएगा अब यहां पर देखें काव डंग जो है वह एक केजी अगर केजी काव डंग केक को अगर हम जलाते हैं तो वह हमें कितना कीलो जूल देगा तो वह हमें 6,000 से 8,000 कीलो जूल देगा उहीं पर देखें उट जो है वह हमें कितना दे रहा है 17,000 से 22,000 कीलो जूल दे रहा है अब देखें कोईला जो है वह हमें कितना दे रहा है पचीस हज से 33,000 kJ heat produce कर रहा है पे ट्रोल 45,000 जा रहा है किरोसीन वाइल 45,000 डीजल 45,000 अब यहां पर देखें सी एंजी 50,000 अब यहां पर देखें बायो गैस जाता दे रहा है अब देखें हैड्रोजन गैस कीतना दे रहा है तो यहां पर यह जो सारा चीज है वह आपको अब समझ में कर रहें देगा अगर हम क्या करें अगर ज हो हैं हम खाना बनाते हैं एक खाना बन रहा है हमारा ऑ दूसरा खाना बन रहा है माली जिफिर हमारा LPG-7 ज़ल्ण हमारा LPG-7 कैस बनेगा अब यहां पर देखे, अब महाली जे हम क्या कर रहे हैं, यहां पर ले हम LPG और हैडोजन, हैडोजन भी यूज होता है अब दोनों में से कुछ पर ज्यादा खाना बनेगा तो ओ है, हैडोजन पर, यह बस मैं आपको एक्जाम्पल बता रहा है, तो यह सारा चीज है वहा को सम फ्यूल का जो गलोरिफिक वैल्यू है वह बहुत ही ज्यादा हाई होना चाहिए, क्या होता होना चाहिए, जो मोडरेट एयर टेंपरेचर में क्या कर सकते हैं, उसमें बर्न कर सके है, और रूम टेंपरेचर में आसानी से जल सके है, अब आगे हमारा, इट हैस प्रोपर आप यहां पर मैं आपको बता दु कि कोई भी हमारा एक fewल है उसके पास एक्ज परूपर इगनियस टेंपरेचर चाहिए अब यहां पर इचीज मैं आपको बस्स पलिए तो अगर हम क्या किये हमें एक तरफ लिए coal दूसरे सप्रीbab हम लिए coal दूसरे तरफ लिए सोडियम को हम एने से डीनोट करते हैं अब दोनों में से अच्छा फ्यूल कों है तो देखेगा कि आप कोईला वह अच्छा फ्यूल आप तो कोईला के पास प्रूपर इगनियस टेंपरेचर है अगर हम उसको एक्स्टरनल हीट देंगे तभी यह आग पकड़ेगा वहीं पर सोडियम क्या करेगा रूम टेंपरेचर में हम इसको रखेंगे बिना कोई भी टेंपरेचर दिये हुए इसमें खुद बखुद आग लग साहना कोई अगर हम उसको जलाते है आशिए राख ऱह गर नहीं बचना चाहिए अब सब się इन पोर्टैंट्ट यह है कि यह हमारा चीफ होना चाहिए साहीए सात्यी साहरत बहुत ही अच्छी मतलब होना चाहिए और इजी टू ट्रांसपोर्ट यहे हम उना चाहिए अब जो ह आपको यहां पर समझ में आ देगा अब फिलेम इज रेजन वे कंबोर्शन और बर्निंग और सब्टांस टेक प्लेश अब देखें एक ऐसा रीजन है जहां पर किसी भी चीज का कंबोर्शन जो जीज जल रहा है वो टेक प्लेश होता है अब यहां पर देखेंगा कि सम अब बिच बोन बाइ फिलेम और एलपीजी गैस बायो गैस केंडल्स कैमफोर केरोसीन वाइल मस्टर्ट अब देखें यह जो सारे चीज है यह अगर जलते हैं तो इन में क्या मिलेगा आपको आपको फिलेम दिखेंगा ओहीं पर अगर आप कोईला को जलाते हैं तो आपको कोई कैंडल हमारा तो इस ही बाइन हमारा क्या क्या ह lav kय róż एडर घ्री जॉर्ण में हमारे क्या का जलेगा यह जो है कैंडल हमारा जल्ड तो इसी को हम बोलते हैं writings क्या बोलता है क्या चुन आपको समा लीचजम कोई भी कोई बолов información होगा तो कोईला में कोई यह दिखेंगा नों ख आपको candle में जो है वह आपको flame देखने को मिले अब देखे फैम जो भी हमारा combustible material है जो flame produce करता है उसके flame को हम तीन पार्ट में डिवाइड के हैं पहला होता है हमारा inner zone जिसको हम black zone बोलते हैं दूसरा होता हमारा middle zone जिसको हम yellow zone बोलते हैं और तीसरा जो होता है हमारा outer zone जिसको हम blue zone बोलते हैं अब यह जो सारा चीज है वह आपको एहां से समझ में आ जागा अब देखें सबसे बाहरी हिस्चा सबसे बाहरी हिस्सा outer zone of complete combustion आप देखेगा तो यह जो है हमारा ब्लू है ब्लू कलर में होता है और यह जो है वह सबसे ज्यादा hottest part होता है सबसे ज्यादा hottest part अब यहां पर देखें middle zone देखेगा तो यह middle zone है वह हमारा yellow color का होता है और यह हमारा moderate heat produce करता है अब सबसे लास्ट बाला पांट जो है वह हमएरा black जून होता है जिसमें जो भी on burnt wax होते हैं candle जालाते हैं तो आंपे हमodla होते है अब सबसे ज्यादा कम heat वाले प्लेस होते हैं अब यो छीय देख छहना है यह फ्लेम का structure आपको रट जाना है और यह फ्लेम का structure है इसको मैं आपको पूरे detail में भी परहने बहुत है अब देखें सबसे पहले आता है हमारा outer most zone जिसको हम black zone बोलते हैं थुआ सा inner zone से बाहर बरेंगे तो हमारा जाता है middle zone जिसको हम yellow zone बोलते हैं अब देखें यह black zone इसलिए है क्योंकि जो भी unburnt vapor है वह हमारा black color के होता है इसलिए यह black zone अब यहां पर देखें यह जो है bright or luminous zone होता है और यहां का temperature होता है moderate temperature होता है अब हम आगे क्या करते भाई सब अब हम जान लेते आउटर जों आउटर जों जो है वह हमरा blue zone होता है यह जो है hottest part of the flame है it does not produce light यह जो है वह light produce नहीं होता है और मैं आपको बता दूं कि जो combustion जो हमारा complete combustion यहीं पर take place होता है complete combustion वह हमारा एनंटीपर take place होता है तो यहां पर मैं क्या करता हूँ आपको फिर से समझा देता हूँ तो सबसे पहला जो आघवाट है इसको क्या बोलते हैं इसको हम बोलते हैं रिजान इसको पेर बोलते हैं बुलू जो फीर आता है हमारा यल्लो जोन इमोर जोन में फिर हमारा यह ब्लैकोन होता है अब आपको मालूम है कि बुलू जो है हमारा सबसे ज्यादा हौट है ये मोडरेथ है और ये सारा चीज ये सारा चीज आपको बहुत जैज्दा आसानी तरिका से समझ में आगया होगा कि ए जो हमारा जो जो भी फ्लेम का श्ट्रक्चर था वो मैं आपको पढ़ा दिया हूँ तो यहां पर हमारे चेप्टर कंबोर्शन और फ्लेम कंप्लीट हो चुका है अब मैं आपसे मिलता हूँ अगले वडियो में उसे पहले मैं आपसे एक बार रिक्ष्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल बान एचकेशन को सिस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सिस्क्राइब कर लिजिए कि कोई आपको हमारे चैनल पे इसी टाइप के वीडियो मिलते रहेंगे धन्यबाद जय हींद जय भारत